जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका sociology classes के हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो सबसे पहले ज़रूरी सूचना यह है कि अभी तक आपने हमारा टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है तो ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे आपको नाइन ए एम और नाइन पी एम पर लाइव क्विज करवाए जाते हैं, जहाँ आपको डेढ़ सौ से दो सौ क्वेश्चन डेली प्रोवाइड करवाए जाते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो हम देख रहे थे ugcnet 18 जून को हुए एग्ज़ाम का पार्ट थ्री देखेंगे आज, तो आइए देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित करना है। सूची एक में लेखक हैं मार्गरेट मीड। तो मार्गरेट मीड की जो पुस्तक है वह ट्वेंटी सेंचुरी फेथ है। जुर्गिन हैबरमास की जो पुस्तक होगी यहाँ पे, तो वह टुवर्ड ए रेशनल सोसाइटी की बात करते हैं। एडवर्ड सईद, एडवर्ड सईद की बात करते हैं ओरिएंटलिज्म की, और मिशेल फूको हमारी बात करते हैं द आर्कियोलॉजी ऑफ नॉलेज की। तो यहाँ जो राइट आंसर होगा हमारा वह हो जाएगा थर्ड ऑप्शन सही है कि Margaret Mead twentieth century faith, Jurgen Habermas toward a rational society, Edward Said orientalism और मिशेल फूको जो है द आर्कियोलॉजी ऑफ नॉलेज से जुड़े हैं। अगला प्रश्न है कि अल्फ्रेड शूट्स के अनुसार अल्फ्रेड शूट्स कर्ता एक सामान्य व्यक्तिनिष्ठ दुनिया कैसे निर्मित करते हैं, इसकी बात करते हैं। तो उनके आधार पर कौन सा सर्च सही है जो, तो वे मस्तिष्क नियमों, सूत्रों, समुचित आचार अवधारणाओं का वहन करते हैं, उन्हें अपनी सामाजिक दुनिया में कार्य करने का अनुमति देते हैं। तो यह हमारा सही है। इन नियम, सूत्रों, अवधारणाओं और सूचनाओं का योग उपलब्ध में ज्ञान के ज्ञान के व्यक्ति का ज्ञान के व्यक्ति के भंडार के रूप में है। ये हो गया, बी हमारा सही हो जाएगा। उसके बाद स्टॉक ऑफ नॉलेज हैंड की बात की है इन्होंने। उसके बाद इन्होंने कहा कि ज्ञान एक ऐसा भंडार है जो संदर्भ अभिन्यास की रूपरेखा प्रदान करता है, जिसके आधार पर वे अपने आसपास के दुनिया के व्यवहारिक रूप में अंतःक्रिया व्यवहारिक रूप में अंतःक्रिया करते हुए घटनाओं की व्याख्या करते हैं। तो व्यवहारिक रूप में अंतर क्रिया करते हुए घटनाओं की व्याख्या करते हैं। तो यह भी जो है स्टेटमेंट हमारा जो है अल्फ्रेड शूट्स से सही है। तो लोगों की वास्तविकता उनके ज्ञान के भंडार के आधार पर नहीं होती है, तो यह चीज़ जो है गलत है। तो यहाँ पूछा है कौन सा सही है, निर्मित करते हैं व्यक्तिनिष्ठ दुनिया की। तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा हमारा ए, बी और सी।
अगला है, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित करना है दिए गए कोड के अनुसार। तो यहाँ जो है देखिए, जो हमें पहला सीधे सीधे आंसर पता है, द गिफ्ट की बात करते हैं Marshall Mass, the philosophy of money की बात करते हैं जॉर्ज सिमेल। तो जहाँ बी का थर्ड और सी का वन ना हो उसको काट देंगे। तो बी का थर्ड यहाँ पे नहीं है, बी का थर्ड यहाँ पे भी नहीं है, तो दो ऑप्शन में मिल रहा है। अब देखते हैं सी का वन कहाँ पे है, तो सी का वन हमारा यहाँ पे नहीं है, तो राइट आंसर जो हो जाएगा हमारा वह हो जाएगा सेकंड। ए का हमारा हो जाएगा स्टोन एज इकोनॉमी, तो यह मार्शल सेहलिन्स की पुस्तक है स्टोज स्टोन एज इकोनॉमिक्स। उसके बाद द गिफ्ट रिलेशनशिप, तो द गिफ्ट रिलेशनशिप की बात करते हैं रिचर्ड टिटमस, तो रिचर्ड टिटमस। तो एक क्विज इंपॉर्टेंट है, रिपीट भी हो सकता है क्वेश्चन आगे वाले एग्जामों में, क्योंकि यहाँ पे जो बुक दी है, दो बुक जो है नई दी है, stone as economic and the gift relationship. उसके बाद दिया है अगला प्रश्न है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। तो आइए देखते हैं, पुस्तक दिया है और लेखक, the some aspect of family in Mahua, तो फैमिली इन महुआ की बात करते हैं I P Desai. Family in Mahua की I P Desai. Caste and kinship in central India की बात करते हैं, तो सेंट्रल इंडिया की बात करते हैं S N Adrian C Meyer. World revolution and family pattern, world revolution and family pattern की बात करते हैं विलियम जे गुडे। और family and kinship a study of the pandits of rural Kashmir, तो यह टी एन मदान की है। तो ये सारी पुस्तकें हमारे चैनल पे बुक, बुक वाले वीडियो में कराई गई हैं, जितनी भी यहाँ पे पुस्तकें दी गई हैं, ऊपर भी ये भी। तो यहाँ राइट आंसर जो हो जाएगा वो हमारा थर्ड हो जाएगा। अगला है, मानक विचलन निम्न में से किसके आधार पे परिक्षेपण माप है? मानक विचलन का निम्न में से किसके आधार पे परिक्षेपण माप होता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वह माध्य होगा यहाँ पे। अगला है, निम्नलिखित में से उस प्रकल्पना को क्या कहा जाता है जिसमें यह पहले ही मान लिया जाता है कि चयन, चयनित चरों के बीच कोई संबंध नहीं होता है। तो कोई चरों के बीच संबंध नहीं होता है तो उसको नल हाइपोथेसिस कहते हैं या शून्य परिकल्पना हम कहते हैं। तो यार राइट आंसर हमारा हो जाएगा फोर।
उसके बाद सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित किया जाना है। तो यहाँ अवधारणाएँ दी गई हैं, उनसे संबंधित कुछ व्याख्या दी गई है। तो ग्लोबल कॉमन्स क्या है? तो ग्लोबल कॉमन्स जो हो जाएगा वह हमारा यहाँ पे हो जाएगा कि सभी अंतर्राष्ट्रीय, क्या कहते हैं, सभी अंतर्राष्ट्रीय समुदायों द्वारा संसाधनों का साझा करार करना ग्लोबल कॉमन हो गया। अम्लीय वर्षा जो हमारा रिलेट करता है वह यह वर्षा जो वायु प्रदूषण से अम्लीय बना देता है वर्षा को, वह अम्लीय वर्षा होता है। ग्रीन हाउस इफेक्ट, हरित पाद प्रभाव, तो ग्रीन हाउस इफेक्ट का जो है पृथ्वी का औसत तापमान जो है वृद्धि हो जाता है। पर्यावरणीय नस्लवाद, तो पर्यावरणीय नस्लवाद की जो बात होती है तो वह गरीब लोगों का नज़दीक खतरनाक पर्यावरणीय वस्तुओं का संग्रहण करना, तो ये हो गया इसका राइट आंसर। और यहाँ राइट आंसर जो होगा वह हमारा डी ऑप्शन, बी ऑप्शन सही हो जाएगा, दो। तो अगला प्रश्न है, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए दिए गए कोड के अनुसार। पहले में कॉन्सेप्ट है, दूसरे में सोशियोलॉजिस्ट है। तो एक कॉन्सेप्ट भी हमारे चैनल पे आपको पहले की वीडियो में कराया हुआ मिलेगा। समय और स्थान दूरीकरण या दूरस्था, तो टाइम एंड डिस्टेंस की बात यहाँ पे करते हैं एंथनी गिडिंग्स। उसके बाद संदर्भ समूह, संदर्भ समूह की बात जो यहाँ ऑप्शन में है वहाँ पे मर्टन ने किया है। क्रम विन्यासी सार्वभौमिकता, क्रम विन्यासी सार्वभौमिकता की बात किया है तो यह टालकट पार्सन्स हैं। और गहन संरचना, गहन संरचना की बात जो किए हैं वह सी लेवी स्ट्रास किए हैं। वैसे तो गहन संरचना, स्ट्रक्चर संरचना, नातेदारी की संरचना की बात करते हैं लेवी स्ट्रास, यहाँ ये हो गया डीप स्ट्रक्चर, तो नातेदारी के संदर्भ में इन्होंने डीप स्ट्रक्चर की बात कही है, तो लेवी स्ट्रास हो गए। तो यहाँ जो राइट आंसर हो जाएगा वह हमारा हो जाएगा फोर। समय स्थान दूरीकरण या दूरस्थता एंथनी गिडिंग्स, संदर्भ समूह मर्टन, क्रम विन्यासकारी सार्वभौमिकता टालकट पार्सन और गहन संरचना हमारा किससे जुड़ा हुआ है तो वह सी लेवी स्ट्रास से जुड़ा हुआ है। अगला है, इसमें पूछा कौन सा जो है सामाजिक स्तरीकरण से की संकल्पना से जुड़े हुए हैं, तो कौन कौन से सामाजिक स्तरीकरण की बात करते हैं। तो यहाँ जो होगा कि Andre Beteille caste class and power करती हैं, S C Dubey village Indian Gram Samaj में करते हैं, एफ जी बेली ने भी सामाजिक स्तरीकरण की बात कही है, McKim Marriott caste ranking and community structure in five region India and Pakistan ये भी करते हैं। तो यहाँ जो राइट आंसर हो जाएगा वह सभी हो जाएगा, ए बी सी डी।
अगला है, फोर्डवाद से संबंधित विशेषताओं की पहचान कीजिए। तो फोर्डवाद का जो उदय हुआ था वह बीसवीं सदी के दौरान हुआ था। तो फोर्डवाद की मानी जाती है जो उद्भव वह अत्यधिक उत्पादन से मानी जाती है, तो ये हमारा सही हो जाएगा। दूसरा, यह अपने चरम उत्सव पर पहुंचा 1960 के दशक में इसका पतन आरंभ हुआ। तो ये पतन वाले को लेकर इसको थोड़ा सा डाउटफुल है, क्योंकि उत्तर फोर्डवाद के फोर्डवाद के बाद उत्तर फोर्डवाद आया, ये सभी को पता है, तो इसको डाउट में रखते हैं। उसके बाद सामान्यतः फोर्डवाद पर आधुनिक बहुमात्रा में उत्पादन प्रणाली के विकास को श्रेय दिया जाता है, तो ये भी सही है। वास्तव में उत्तर फोर्डवाद हेनरी फोर्ड के विचारों के सिद्धांतों एवं प्रणालियों से संबंधित है, तो ये भी सही है। तो यहाँ पे तीनों सही हैं, ए सी डी, और ये हमारा चौथा डाउटफुल है, तो इसको भी सही माना जा सकता है। कहीं कई विचारकों ने उत्तर फोर्डवाद 1980 से माना है, कई ने 70 से माना है, कई से 60 से माना है, तो ये अलग-अलग विचारकों का परिप्रेक्ष्य अलग है। वैसे प्राइमरी में हम आपको ए बी सी डी सभी को सही मानते हैं। उत्तर फोर्डवाद से संबंधित एक और संविधान, अरे क्या कहते हैं उसको, अवधारणा कॉन्सेप्ट है, जिसको टेलर ने दिया था। टेलर ने वैज्ञानिक प्रबंधन का सिद्धांत दिया। जब उत्पादन में वैज्ञानिक प्रबंधन होने लगा, वैज्ञानिक के आधार पर उत्पादन होने लगा, तो उसको हम टेलरवाद के नाम से जानते हैं। उसमें भी अत्यधिक उत्पादन पर जोर दिया गया है। और उसके बाद एक टेलर नाम के विचारक थे, उन्होंने किया है, इसलिए उसको टेलरवाद के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ थोड़ा कंफ्यूजन वही कर रहा था, इसलिए यहाँ पे जो राइट आंसर होगा बस सभी हम मान के चलते हैं। अगला है अभ्यसन, हैबिट्स, प्रवृत्तियों के उस समूह को कहते हैं जिसमें जिसके द्वारा दैनिक जीवन की स्वाभाविक क्रियाएं और अवृत्तियां सामान्य जीवन का अंग बन जाती हैं। अभ्यसन की संकल्पना किसने की दी है? तो हैबिट्स की बात करते हैं, तो हैबिट्स की बात करते हैं पियरे बोर्दियू बात करते हैं। हमारे कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा है, पियरे बोर्दियू में इसको हम कराए भी हैं। तो हैबिट्स मूल प्रवृत्तियां हैं जो समूह को कहते, मूल प्रवृत्तियों के समूह को कहते हैं। उसके द्वारा दैनिक जीवन की स्वाभाविक एवं अवृत्तियां हो जाती हैं, सामान्य जीवन का अंग बन जाती हैं। अगला स्टेटमेंट है दुर्खीम के श्रम विभाजन से। तो दुर्खीम के श्रम विभाजन के विचारों में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो पहला दिया है कि श्रम विभाजन से व्यावसायिक प्रकार विशेषज्ञता उत्पन्न होती है, इसीलिए विशिष्ट प्रतिभाओं, क्षमताओं और मनोवृत्तियों को प्रोत्साहन मिलता है, सही है। व्यक्तिगत व्यक्ति का विकास उसके विशिष्ट गुणों के अनुसार किया जाता है, इसीलिए प्रत्येक को एक सामान्य शिक्षा प्राप्त नहीं होनी चाहिए। तो सामान्य शिक्षा प्राप्त नहीं होनी चाहिए ये किसी ने नहीं कहा है। तो यहाँ बी को हम डाउटफुल या <clears throat> मानते हैं। व्यक्तिवाद का विस्तार श्रम विभाजन से संबंधित है, ये भी स्टेटमेंट हमारा सही है। दुर्खीम ने श्रम विभाजन के सिद्धांतों में वृद्धि के उद्विकासी मॉडल के साथ तुलना की जा सकती है, तो इन्होंने स्पेंसर के उद्विकासी मॉडल से प्रभावित होकर श्रम विभाजन की बात कही है, तो ये भी कथन सही है। श्रम विभाजन मात्र औद्योगिक वाद का प्रतिफल है, तो दुर्खीम के अनुसार इन्होंने श्रम विभाजन औद्योगिक वाद का ही प्रतिफल माना है। तो हमारे हिसाब से जो इसका राइट आंसर होगा वह हो जाएगा ए सी डी ई, क्योंकि इन्होंने दो प्रकार की समाज की चर्चा की है, एक सावयवी एक यांत्रिक। यांत्रिक समाज में इन्होंने कहा कि जो श्रम विभाजन होता है वह कम मात्रा में पाया जाता है, लेकिन औद्योगिक समाज जैसे जैसे बढ़ेगा वैसे वैसे श्रम विभाजन बढ़ता जाएगा। उसके अलावा ई भी डाउटफुल है थोड़ा, क्यों इसमें आधा ही दिया है। इन्होंने श्रम विभाजन का एक सबसे बड़ा कारण माना है किसको जानते हैं, जनसंख्या घनत्व को। इन्होंने कहा जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ेगी वैसे वैसे श्रम विभाजन भी बढ़ेगा, एक कथन इनका ये भी था। तो इसको प्राइमरी लेवल पे अगर माना जाए तो A B C D option होना चाहिए, या सभी, या केवल ए सी डी होना चाहिए। क्या क्या ए सी डी, क्योंकि बी बी है, इन्होंने सामान्य शिक्षा प्राप्त नहीं होनी चाहिए ऐसा कहीं कोई कुछ नहीं दिया है। अब सामान्य शिक्षा प्राप्त कर सकते हैं सभी, लेकिन जिनके पास विशिष्ट एबिलिटी है तो आगे बढ़ के अपना कार्य कर सकते हैं। और इन्होंने कहा श्रम विभाजन मात्र औद्योगिक, जो यहाँ मात्र शब्द दे दिया है ना, इसी से यहाँ ई ऑप्शन भी गलत दिखाई दे रहा है, क्योंकि इन्होंने तो मुख्य कारण कहा कि जनसंख्या घनत्व बढ़ता जाएगा तो श्रम विभाजन भी बढ़ता जाएगा और उसका परिणाम औद्योगिकरण भी होगा, तो इस कारण डाउटफुल है। तो इसका तो आंसर की आना नहीं है, तो फिर भी मोटी मोटा आप लोग मान के चलिए कि ए सी डी जो है हमारा सही है। अगला है अगस्त काम्टे के गुरु का कौन सा नाम है? तो ये आप लोग कई बार पढ़ेंगे, कई बार हमारे क्विज में हुआ है, कई बार हमने अगस्त काम्टे को बताते हुए बताया है। तो यहाँ सेंट साइमन है।
और बहु विवाही प्रथा, बहु बहुविवाही प्रथा पाई जाती है। तो देखिए यहाँ बहुविवाही प्रथा पाई जाती है, तो इसका पहला तो देखिए डी सही होगा। टोडा में, टोडा में बहुपति विवाह आपको मिलेगा, तो इस कारण से अदर ऑप्शन में डी नहीं दिया गया है, इस कारण से इसका ऑप्शन सभी होगा, क्योंकि नागा में भी, गोंड में भी, बैगा में भी बहु विवाह प्रथा पाई जाती है। किसी में बहुपति विवाह होता है, बहुपत्नी विवाह होता है, लेकिन पाई जाती है। अगला है सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए दिए गए कोटों के अनुसार। तो the passing of the traditional society, Asian drama, the achievement society, communication and political development. तो, तो the passing of traditional society जो पुस्तक है वह हमारा डेनियल लर्नर से संबंधित है। एशियन ड्रामा की बात करते हैं गुन्नार मिर्डल। तो इन्हीं दोनों ऑप्शन से हो जा रहा है, तो हमारा राइट आंसर सेकंड होगा। इसके अलावा द अचीविंग सोसाइटी की बात करते हैं मैकलीलैंड, डेविस सी मैकलीलैंड। और कम्युनिकेशन एंड पॉलिटिकल डेवलपमेंट की बात करते हैं Louison W Pye. Communication and development की बात करते हैं लुइसन डब्ल्यू पाई। तो यहाँ राइट आंसर जो है हमारा सेकंड है। अगला है निम्न में से क्या संस्कृति का अंग नहीं है? संचार, धर्म, पारिवारिक इकाई, प्रथा। तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वह पारिवारिक इकाई होगा। वैसे कम्युनिकेशन को भी कुछ लोगों ने कहा कि कम्युनिकेशन हो सकता है, लेकिन देखिए जो कल्चर होता है उसका जब प्रसार किया जाता है वह कम्युनिकेशन के ही माध्यम से किया जाता है, इसलिए पारिवारिक इकाई माना गया। वैसे देखा जाए तो पारिवारिक इकाई भी कम कल्चर को प्रसारित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई जाती है, क्योंकि प्रत्येक पीढ़ी या दर पीढ़ी कल्चर जो प्रसारित होता है तो प्राथमिक इकाई परिवार ही कार्य करता है। तो यहाँ भी क्वेश्चन में डाउट था, फिर भी हम इसको पारिवारिक इकाई मानेंगे, क्योंकि एक जगह पीवाईक्यू में एक क्वेश्चन दिया हुआ है जहाँ पे इसका पारिवारिक इकाई या परिवार को ही राइट आंसर माना गया है। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सा अधिनियम सही नहीं है? तो पर्यावरण अधिनियम 1986, वायु प्रदूषण अधिनियम 1981 ये भी सुमेलित है, वन्यजीव अभयारण्य उन्नीस सौ बहत्तर ये भी सही है, और जल प्रदूषण अधिनियम यहाँ पे हमारा जो है सही नहीं। तो यहाँ पे जल प्रदूषण अधिनियम निवारण व नियंत्रण अधिनियम जो है वो 1980 नहीं 1974 होगा।
तो यहाँ पूछा अधिनियम सही नहीं है, तो हमारा हो जाएगा राइट आंसर थर्ड। कौन सा? थर्ड। अगला है सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए। तो सूची एक को सूची दो के साथ हमें सुमेलित करना है दिए गए कूटों के अनुसार। तो सुस्पष्ट उपभोग संकल्पना या अवधारणा जो है, इसकी बात किसने की है? तो इसकी बात करते हैं थर्स्टिन वेबलन। सफ़ेद पोश अपराध की बात करते हैं सदरलैंड। पूंजीवाद, समाजवाद और लोकतंत्र, पूंजीवाद और समाजवाद और लोकतंत्र की बात कौन करते हैं? तो यहाँ ए का हो जाएगा थर्ड और डी का हो जाएगा सेकंड। तो ए का थर्ड, डी का सेकंड हमारा ऑप्शन वन में है। लोकप्रिय संस्कृति की बात करते हैं यान चैम्बर्स, ये भी एक न्यू कॉन्सेप्ट है, तो इसको आप लोग कहीं नोट कर लेंगे कि लोकप्रिय संस्कृति की बात कौन करते हैं, तो यान चैम्बर्स करते हैं। पूंजीवाद, समाजवाद और लोकतंत्र की बात करते हैं कौन? जोसेफ सुपीटर, जोसेफ शुम्पीटर करते हैं। तो एक बार इसको फिर से देख लेते हैं कि सुस्पष्ट उपभोग की बात करते हैं थर्स्टिन वेबलन, लोकप्रिय संस्कृति की बात करते हैं यान चैम्बर्स, पूंजीवाद, समाजवाद और लोकतंत्र की बात करते हैं Joseph Schumpeter, oh my God. और उसके बाद अपराध ई एच सदरलैंड बात करते हैं। तो यहाँ राइट आंसर जो हो जाएगा हमारा वन होगा। अगला है महिला आरक्षण विधेयक 2023 अंतर विधेयी निकाय में महिलाओं हेतु निम्न में से कितने प्रतिशत सीटें आरक्षित की गई हैं? तो यहाँ जो महिलाओं को आरक्षित सीटें हैं वह तैंतीस प्रतिशत हैं महिला आरक्षण। अगला है सूची एक पहला संकल्पना है उसका जो होगा कि प्रतिमान चर या पैटर्न वेरिएबल की कौन बात करते हैं, तो टालगट पार्सन्स करते हैं। ग्लोकलाइजेशन, ग्लोकलाइजेशन की बात करते हैं रॉबर्टसन। और उसके बाद अभिजनों का परिसंचरण मतलब अभिजात वर्गों का परिसंचरण की बात करते हैं विल्फ्रेडो पैरेटो। सापेक्ष वंचना रिलेटिव डिस्प्राइवेशन की बात करते हैं रॉबर्ट मर्कन मर्टन और एस ए स्टाउफर। तो स्टाउफर ने पहले बात की थी, रॉबर्ट मर्टन ने संदर्भ समूह की अवधारणा में सापेक्ष वंचन की चर्चा की है। तो यह जो राइट आंसर होगा ए का थर्ड, बी का वन, सी का फोर और डी का सेकंड हो जाएगा। थर्ड ऑप्शन सही है। तो आज की जो वीडियो है हम यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।